सुबह सुबह नाश्ते में कुछ हेल्दी मिल जाए और जिसे बनाना भी आसान हो तो नाश्ता खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी ओट्स का पोहा, जिसे बनाना भी आसान है और इस पोहा को बनाने में मैक्सिमम आपको 15 से 20 मिनट लगेंगे और ये पोहा आपको बहुत पसंद आएगा, साथ ही साथ ये वेट लॉस में भी आपको हेल्प करेगा।
तो चलिए आज की हेल्दी और टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
इसे बनाने के लिए हम एक पैन में दो चम्मच तेल गरम करेंगे। सरसों के तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो वेट लॉस में काफ़ी हेल्पफुल होता है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच राई या फिर सरसों और साथ ही साथ हम इसमें एक छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। ये पता नहीं दो दो चम्मच हो गया है नीचे कैप्शन में, लेकिन आप एक एक छोटी चम्मच यूज़ करें। थोड़ा सा हम करी पत्ता डाल देंगे। जैसे ही करी पत्ते का फ्लेवर जो है वो तेल में आ जाएगा, हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो यहाँ पे हरी मिर्च, जीरा और राई को हमने पका लिया है, तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दें और इसे भी तेल में हम भून लेंगे। जैसे ही हरी मिर्च पक जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ प्याज डाल दें और प्याज को हम दो मिनट के लिए ऐसे भून लेंगे। गैस का flame मीडियम रखें। तो यहाँ पे हमारा प्याज जो है वो हल्का सा कलर चेंज कर रहा है, ये देखिए। तो जैसे ही प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे बाकी की सब्जियाँ। तो सब्जियों में मैंने यहाँ पे गाजर डाला, ये शिमला मिर्च डाला, इसके साथ हम इसमें French beans डाल देंगे, हरा मटर डाल देंगे। आप इसमें चाहिए तो बीटरूट भी यूज़ कर सकते हैं और टमाटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबको अच्छे से मिला दें, ये देखिए। अब हम इस सब्जी को दो मिनट तक मीडियम flame पे पकने देंगे ताकि ये थोड़े सॉफ्ट हो जाए। जैसे ही सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी, हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। तो यहाँ पे आधी छोटी चम्मच या फिर आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा हल्दी पाउडर ऐड करें और इसे भी ऐसे सब्जियों के साथ मिक्स कर दें ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। अब हम इसमें oats डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे रेगुलर oats का इस्तेमाल कर रही हूँ जो हम दूध के साथ पका के खाते हैं। आप इसमें स्टील कट या रोल्ड oat का इस्तेमाल नहीं करें क्योंकि उसे पकने में समय लगता है। तो यहाँ पे oats को भिगोने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे डायरेक्ट डाल दें और स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। अब हम इसे पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे अगर आपको इसे ज़्यादा हेल्दी बनाना है तो oats का इस्तेमाल कम, सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें और नहीं तो अगर आपको फैमिली के लिए नाश्ते में बनाना है ना तो oats की क्वांटिटी दुगना कर दें, यानी कि एक कप oats इस्तेमाल करें इतनी सारी सब्जियों के लिए। तो जब हम वेट लॉस प्रोग्राम में होते हैं तो oats का इस्तेमाल कम और सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने दोनों प्रोसेस बता दिया है, सब्जियों की क्वांटिटी बराबर रखें। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा पानी छिड़क देंगे ताकि oats जो है वो पानी को एब्जॉर्ब करके सॉफ्ट हो जाए, नहीं तो ये ड्राई लगेगा और खाने में आपको मज़ा नहीं आएगा। और अगर आपने oats को धो दिया तो वो बहुत ही ऐसे सॉगी सॉगी लगेगा, इसीलिए पानी आपको इसमें ऊपर से छिड़कना है। तो यहाँ पे ऐसे दो तीन बार पानी स्प्रिंकल करें और ये प्रोसेस आपको दो बार करना है क्योंकि अगर oats पहले ही सॉफ्ट हो जाए तो ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे मैंने ऐसे हथेलियों पे तीन हथेली पानी इसके ऊपर डाल दिया है और ऐसे ढक के धीमी आंच पे स्टीम में इसे पकने दें तीन से चार मिनट। तीन चार मिनट बाद हम पैन का ढक्कन हटाएंगे, इसे एक बार मिक्स करेंगे।
तो यहाँ पे आप थोड़ा सा ऐसे खा के चेक कर सकते हैं। अगर oats सॉफ्ट हो गए हैं तो आप यहीं पे गैस को बंद कर दें और धनिया पत्ता डाल के इसे निकाल लें। और अगर लग रहा है कि थोड़ा ज़्यादा ड्राई लग रहा है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी और स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो अगर आपको सॉफ्ट खाना पसंद है ना, मतलब पोहे जैसा एकदम नरम चाहिए, तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी और डालें और इसे ढक के कम से कम दो मिनट धीमी आँच पे पकने दें। तो यहाँ पे दो मिनट होते ही ये हमारा ओट्स का पोहा जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो कुछ लोगों को सॉफ्ट पोहा पसंद होता है, किसी को ऐसे खिले-खिले पसंद होते हैं। तो अगर खिले-खिले पसंद है तो दो बार पानी नहीं डालें, बस पहले वाले जगह पे बंद कर दें। गैस बंद करने के पहले आप इसमें नींबू का रस डालें और उसके बाद गैस को बंद करके और इसे अच्छे से मिला दें। और लास्ट में हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता। धनिया पत्ता से इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। धनिया पत्ता और नींबू डालने के बाद इसे ऐसे मिक्स करें और इसके बाद हम इसे फटाक से सर्व कर लेंगे। ये देखिए, है ना, बस दो चम्मच तेल में हमने इतनी सारी सब्जियों के साथ ये oats का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी पोहा बनाया। तब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो नाश्ते में oats हेल्दी भी होता है और साथ ही साथ जब हम इसमें बहुत सारी सब्जियां डाल के ऐसे खिले खिले पोहा बनाएंगे ना तो मज़ा ही आ जाएगा खा के। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार और सुपर हेल्दी ओट्स का पोहा बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये पोहा आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। बच्चे भी इस पोहा को बहुत ही पसंद से खाते हैं। तो उम्मीद है कि आज की हेल्दी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।